वीडियो चुरू करने से पहले बता दो कि सब्सक्राइब करो या टेक्नोसार चैनल को और साथ में घंटी का इकर को भी जरूर से दबा देना गेमिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और लेकर आया हूँ आपके लिएक और बहुत ही जाते कमाल की वीडियो तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा मियूए 9 की ओफिशियल ले टेस्ट न्यूस जो की शाओमी ने आज अन्विल करी है अपने फोरम पे और ओफिशिल फेस्बुक पेज पे तो आज ये न्यूस जो है वो 19th of July को आईए और सबसे पहले मैं आपको जो है वो न्यूस दे रहा हूं तो इसमें बेसिकली आपने देखी लिया होगा थमनेल में वो क्या कह रहे हैं बीटे टेस्टर्स चाहिए उन्हें पहले बता दू चाइना रॉम के लिए और प्लस में उन्हें जो डिवाइस सपोर्टड है वो बताए हैं और कौन से डिवाइस को ये सबसे पहले मिलेगी वो तो अगर आप इंट्रस्टेड हैं और आप चाहते हैं कि आप चाहना रॉम को एक बार देखें कैसी है कैसी लग क्या आप पहले मेंबर बनना चाहेंगे उस पहले बैच के मेंबर जो कि यूज करेंगे मियूए 9 को और बताएंगे कि वो कैसी है पट चाइना रॉम के लिए तो here comes a great opportunity that you need to grab तो वो बोल रहे हैं कि एक opportunity है जिसे आपको जरूर लेना चाहिए तो यहाँ पर अब मैं बता देता हूं कि कौन से कौन से devices में यह support करेगी और किन किन को यह पहले मिलेगी तो यह फिर से बता देता हूं चाइना रॉम की है यह information यह information जो है global रॉम के लिए नह ही है तो आप देख सकते हैं उन्होंने दी हुई है application टाइम के लिए deadline पुस्ट अगर्स 2017 बीजिंग स्टेंडर्ड टाइम तो अगर जल्दी से जल्दी अगर आपको टेस्ट करनी है यह मतलब आपको देखनी है कैसी है तो जल्दी से जल्दी जल्दी जा किया जो आप अप बता देता हूं तो users with the following devices can apply me 6, me 5s, me 5s, me 5c, me 5s, me 4s, me 4c, me 4, me 3, me 2, me 2s, me mix, me max 2, me max, me note 2, me pad 2, me pad 1, redmi note 4x जो की media deck पे चलता है जो की चाइना में है और redmi note 4x snapdragon जो की इंडिया में है तो redmi note 4 जो की इंडिया में है basically redmi note 3 empty के जो इंडिया में नहीं है और redmi note 3, redmi note 3 जो की मेरे पास है और आप सभी लोगों के पास बहुत सारी मतलब major जो है उनके पास होगा तो mean redmi note 3 जो है वो snapdragon वाला भी support करेगा 100% उनके दिया है redmi note 2, redmi note, redmi note 3G जो भी आपके है और redmi pro, redmi 4x, redmi 4a जो नहीं आया है, redmi 4 जो इंडिया में चल रहा है, redmi 4 prime अभी नहीं है, इंडिया में वो भी है, redmi 3s अगर आपके पास है तो वो भी है, redmi 3s prime भी मिलेगा, redmi बट ये china rom के लिए है, फिर से बता दू, global rom के लिए, फिल्हाल को information नहीं है, redmi 1, तो नीचे आएंगे, तो आप यहां पर दिखेंगे, the following devices will get the mu 9 beta update first, तो 3 devices इनों ने बोले है, mi 6, जो कि अभी तक इंडिया में launch नहीं हुआ है, और basically पता नहीं हो जाना चाहिए, शाहिए अगले महीने या, दो महीने बाद, तो जो भी होगा, वो देख लेंगे, और redmi note 4 qualcomm, to redmi note 4 qualcomm snapdragon 625, जो की इंडिया में है, 4 वाला redmi note 4, और redmi note 4 x, जो की china में launch हुआ है, वो वाला है, तो बहुत ही जादा खुश कबरी है, redmi note 4 वालों को, की उनको पहले ही, बहुत मिल जा एक बार जरूर test कीजे कि वो कैसी है, फिर से बता दो, अगर जिनको नहीं आता है, जो global rom में है, वो ना करे basically, और जिनको आता है, जिनको देखनी है, तो वो जरूर apply करे, और अगर कोई मेरे subscriber apply कर रहा है, तो यार एक बार मुझे जरूर वीडियो की link भेज देना अपनी, बना जेना एक वीडियो तो मैं भी देख लूँगा की वो कैसी, क्योंकि मेरे पास है Redmi Note 3, Redmi Note 4 नहीं है मेरे पास फिला, तो मुझे बहुत ही बढ़िया लगाई है, जानके कि Redmi Note 4 जैसे budget device को उन्होंने MI6 के साथ रखा है, MIUI 9 के लिए beta testing mode में, तो यहाँ पर आपके लिए application procedure सीजर लिखे होए हैं, जैसे step 1, download the MIUI Global Forum app, जो आप कर सकते हैं, तो और फिर वहाँ पर आपको जो है, वो apply का option आ जाएगा, या फिर method 2 नहीं दे रखा है, method 3 वगेरा, तो फिर है step 2, on the home page, select recruitment, तो यहाँ पर आपको select करना है recruitment, fill out the information as stated, click the submit button, we will send you a forum PM after approval, तो आपको क्या करन है, recruitment option आएगा, खोलते ही MIUI Forum, उस पर click करना है, अपनी information देनी है, वो आपको फिर है, जो आपका approval कर देंगे, आपको एक बर देखेंगे, और फिर approval जो है, वो कर देंगे, तो यहाँ पर जो है, responsibilities, privileges, यह सब आप खुद पढ़ सकते हैं, FAQ, reminder, और यहाँ पर फिर कुछ thread द जिसको support करेगी, और किसको सबसे पहले जो है, वो मिलने वाली है, आज शकरता हूँ, आपको यह वीडियो पसंद आगे, और पसंद आई है, तो like, subscribe कर देना, आपने सारे Android और PC वाले दोस्तों के साथ, जिनके पास Mika device है, especially Redmi Note 4, Qualcomm, और जो test करना चाते है MNN को, तो आज के बस इतना ही, चलता हूँ, मिलता हूँ, आपसे अखली वीडियो में, so this is Saurv Kapil XT Technosaurv, signing off guys, bye bye